नमस्कार, Money Mantra में आपका स्वागत है। मैं हूँ पंकज पचौरी। Money Mantra में आज हम बात करेंगे कि हिंदुस्तान कैसे कमाता और कैसे खाता है। जी हाँ, पहली बार एक बहुत बड़े सर्वे जो हमारे देश में होता है, नेशनल स्टैटिस्टिकल सर्विसेज का जो सर्वे होता है, एनएसएस का, जिसके आंकड़े हम आपको बताते रहते हैं, उनमें लोगों की आमदनी और लोगों के खर्च करने का तरीका क्या है, क्या-क्या पैटर्न्स हैं, किन-किन इलाकों में किस-किस तरह से किस-किस चीज़ पे लोग पैसे खर्च करते हैं, इस पर किताब लिखी है N C E R, C M S, C M C R की, और डॉक्टर Rajesh Shukla हमारे साथ में हैं। लेकिन, और बहुत बड़ा लेकिन यह है कि इसके बाद में इस आंकड़ों के ऊपर पॉलिसी कैसी बनाई जाए और किस तरह से पॉलिसी मेकर्स को ये आंकड़े सहायता कर सकते हैं। हमारे साथ में Dr M Govinda Rao हैं, जो कि डायरेक्टर हैं National Institute Public Finance and Policy के, और साथ ही प्रधानमंत्री की आर्थिक सलाहकार समिति के सदस्य भी हैं। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का आने के लिए। और पहली बात यहाँ पर अगर हम देखें कि क्या आंकड़े दिखा रहे हैं आपके हिसाब से, तो उसमें हम ये देखेंगे कि हाउस होल्ड इनकम जो हिंदुस्तान की है 2009-2010, ये आप देख सकते हैं कि rural urban all India ये है, इसमें जो इजाफा हो रहा है ये अब पाँच साल में ये फीसदी 1.6 से 2.9 तक चला जाएगा, यानी सैंतीस फीसदी टोटल है, जिसमें कि जैसा सबको मालूम है कि urban जो इलाके हैं शहरी, उसमें ज़्यादा इजाफा हो रहा है और जो गांव के इलाके हैं उसमें कम हो रहा है, और चार लाख रुपए तक पर एनम जो है वो ये बढ़ रही है। ये एक बड़ा वो है। अब अगला अगर हम देखते हैं इसमें, तो ये इंक्रीज जो है हाउस होल्ड इनकम की, जी हाँ, और इसमें टॉप ट्वेंटी और बॉटम ट्वेंटी, आप ही समझाइए इसे
हाँ, ये इसका इसका एक ये रहेगा कि जैसे जो पहला स्लाइड में जो दिखाया गया कि लगभग साठ हज़ार रुपये जो बढ़ेगा, लेकिन अगर आप उसको लेते हैं कि top twenty percent household country के लिए या बॉटम ट्वेंटी परसेंट, ये डेटा ये शो कर रहा है कि अगर आपका ये देखेंगे तो जो टॉप ट्वेंटी परसेंट लोग हैं, चाहे rural में या urban में है, उसमें इंक्रीज जो है, अगली जो स्लाइड है उसमें एक किस्म से ज़्यादा होगा।
जी। अगली इसमें जी हाँ,
जैसे एग्जाम्पल अगर देखिए, टॉप ट्वेंटी परसेंट में अगर देखा जाए तो rural India में लगभग चौबीस हज़ार दो सौ छिहत्तर रुपये बढ़ेंगे पाँच साल में पर एनम, जबकि urban India में लगभग ये आप पचहत्तर हज़ार रुपये के लगभग बढ़ेंगे, पहुंचेंगे, मीन्स आज के अगर इतना एवरेज।
ये पाँच साल का, हाँ। पहुंच पहुंच जाएंगे।
लेकिन आप बॉटम, अगर जो बॉटम बीस परसेंट में देखते हैं, चाहे वो rural में है या urban में है, उनमें बहुत ज़्यादा ये इंक्रीज एब्जॉर्ब नहीं होगी।
हम्म।
ये लगभग दो हज़ार मीन्स लोकेशन उनके लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं कर रहा है कि जो बॉटम में है, चाहे rural में urban, उनका केवल 2000 का लगभग बढ़ेगा।
2000 के ऊपर हो रहा है। आ, तो ये आ, इसका मतलब हिंदुस्तान जो है वो अमीर हो रहा है, लेकिन जो अमीर हिंदुस्तान है वो ज़्यादा अमीर हो रहा है।
इसका इसका डेटा जो है, इसका एक यही रहेगा, उनका इंक्रीज रहेगा।
ये भी इसका साफ साफ टॉप ट्वेंटी परसेंट जो है उनका इंक्रीज जो है
अगर आप इसको जैसे इसी डेटा में प्रेजेंट एक करने की कोशिश किया गया है कि क्या जो इकोनॉमिक जो आपका हुआ है liberalisation, it has benefited everyone equally, means उसके लिए उसके लिए बेसिस पे एक अगर आप ये भी आप देखिए कि जहाँ पे rural इनकम कैसे, तो अभी आप non farm income, जैसे फार्म इनकम जो एग्रीकल्चर या एग्रीकल्चर से रिलेटेड जो एक्टिविटी है, अगर उसको आप देखते हैं तो आप देखेंगे सेवेंटीज से लेकर के 2015 तक जो एक ट्रेंड आ रहा है, इवन rural जो इनकम है आप ये देखेंगे चौहत्तर परसेंट, हाँ, वो सत्तर में चौहत्तर परसेंट फार्म इनकम आ रही थी, लेकिन वो एक्सपेक्टेड है कि इवन rural इनकम में भी इसका शेयर जो फार्म इनकम की बत्तीस परसेंट तक बचेगी, मीन्स 68 परसेंट इवन द जो नॉन फार्म इनकम होगी उस, उसका कंट्रीब्यूशन होगा।
ये फार्म और non farm income है, खेती से नहीं हो रही, ये ये बड़ा है। डॉक्टर राव, अब ये बताइए कि इससे फ़ायदा जो है वो आप जैसे पॉलिसी प्लानर्स को क्या हो सकता है?
Um, ये तो सबको पता था कि एग्रीकल्चरल ग्रोथ ज़्यादा नहीं था, तो ढाई तीन परसेंट में एग्रीकल्चरल you know growth था, लॉन्ग टर्म ग्रोथ रेट इतना ही था।
ग्रोथ चल रहा है।
प्लानर्स चार परसेंट का ग्रोथ टारगेट कर रहे थे, लेकिन कभी वो रीच नहीं हुआ फाइव ईयर प्लान में।